नमस्कार, इन खबर देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ आशीष राजेंद्र कुमार। भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच तीन वनडे अंतर्राष्ट्रीय मैचों की सीरीज का पहला मुकाबला आज वानखेड़े यानी मुंबई में खेला जाएगा। हाई वोल्टेज ये सीरीज होने वाली है क्योंकि टीम इंडिया और ऑस्ट्रेलिया जब भी आमने सामने टकराती हैं तो एक बेहतरीन और कांटेदार मुकाबले की उम्मीद रहती है। तो ऐसे में विराट कोहली की टीम और दूसरी ओर एरन फिंच की जो सेना है वो जब आमने सामने वानखेड़े की मुंबई के मैदान पर आज आपस में भिड़ेंगी तो मैच बड़ा ही मज़ेदार हो सकता है और साथ ही साथ बड़ा टोटल देखने को मिलेगा, क्योंकि आप जानते हैं वानखेड़े की जो लाल मिट्टी की पिच है ये बल्लेबाजी के लिए काफ़ी प्रिफेयर करती है। टीम इंडिया ने आखिरी मुकाबला इस पे वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ जो टी ट्वेंटी I decider था वो खेला था यहाँ और बेहतरीन तरीके से ढाई सौ के आसपास रन भी बनाए थे उस टी ट्वेंटी I match में पहले बैटिंग करते हुए। तो लाजमी है भारतीय टीम अगर यहाँ खेलेगी और जो भी टीम पहले बल्लेबाजी करेगी तो वो बड़ा स्कोर बनाएगी और चेस जो टीम करेगी वो भी कहीं ना कहीं मैच में अहम किरदार निभाएगी, क्योंकि चेस करना यहाँ थोड़ा आसान है जब ड्यू फैक्टर आना शुरू हो जाता है। तो ऐसे में मुंबई का मैदान एक ऐतिहासिक मैदान है। टीम इंडिया ने 2 अप्रैल 2011 में यहाँ 28 साल बाद विश्व चैंपियन बनने का एक नया कारनामा रचा था। उसी के तहत आज मुंबई के मैदान पर इस सीरीज की शुरुआत होने जा रही है। एक तरफ है विराट कोहली की टीम, दूसरी ओर एरन फिंच की टीम। ये दोनों ही कप्तान ऐसे हैं जो अपने खेल और अपने अनुभव के कारण काफ़ी जाने जाते हैं। लेकिन अब बात आती है भारत में खेलने के लिए, तो ऑस्ट्रेलिया एक ऐसी टीम है जो पूरा मादा रखती है भारत को भारत में हराने का। ये कारनामा उन्होंने पिछली साल किया जब ऑस्ट्रेलिया टीम 2018 में भारत आई तो टी ट्वेंटी I series में दो एक से भारत को हरा के गई। उसके बाद ही जो वनडे सीरीज थी वहाँ तीन दो से भारत को हराया, जबकि टीम इंडिया उस सीरीज में दो जीरो से लीड किए हुई थी। लगातार तीन मैच बाद में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराए थे। तो एरन फिंच की सेना पहले भी ये कारनामा कर चुकी है, लेकिन इस बार जो एरन फिंच की टीम आई है वो बहुत ताकतवर और बहुत कह लीजिए एक रसूलेदार टीम नज़र आ रही है, क्योंकि इसके अंदर आपको Mitchell Starc, Steve Smith, David Warner तमाम ऐसे दिग्गज दिखेंगे जो एक ऑस्ट्रेलिया को परिपक्व टीम बनाते हैं। तो ऐसे में एरन फिंच के लिए समस्या नहीं है, समस्या भारतीय टीम के लिए थोड़ी बहुत हो सकती हैं, क्योंकि शिखर धवन काफ़ी लंबे समय बाद वापसी कर रहे हैं। पिछली टी ट्वेंटी I series जो श्रीलंका के खिलाफ रही उसमें एक अर्धशतक लगाया है और रोहित शर्मा भी रेस्ट के बाद वापसी कर रहे हैं। तो चुनौती रहेंगी टीम इंडिया के सामने और पिछली हार का बदला लेने भी उतरेगी विराट कोहली की टीम। और यकीनन तौर पर देखा जाए कहीं ना कहीं वो पिछली हार अब तक कोहली के जहन में रही होगी जब ऑस्ट्रेलिया घर में आके भारत को हरा के चला गया था। अब बात करते हैं दोनों टीम के बारे में, क्या-क्या है दोनों टीम का समीकरण, कौन-कौन से वो खिलाड़ी हैं जो इन दोनों टीमों में शामिल हैं। जो बड़े नाम थे वो मैंने आपको यहाँ बता दिए। तो टीम इंडिया की जो संभावित प्लेइंग इलेवन मानी जा रही है उसमें विराट कोहली कप्तान है, रोहित शर्मा, शिखर धवन, श्रेयस अय्यर, के एल राहुल को मैं इसमें जोड़ूंगा क्योंकि कल कोहली ने जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि धवन और राहुल दोनों खेल सकते हैं, मैं नीचे आऊँगा। ऋषभ पंत विकेट कीपर, मनीष पांडे, शार्दुल ठाकुर, रविंद्र जडेजा, मोहम्मद शमी, कुलदीप यादव और जसप्रीत बुमराह।
दूसरी ओर अगर ऑस्ट्रेलिया की संभावित प्लेइंग इलेवन की बात करें तो एरॉन फिंच कप्तान है, David Warner, Steve Smith, Marnus Labuschagne. जी हाँ, 2018 एक ड्रीम ईयर रहा है लबुशैन के लिए और जिस तरीके से टेस्ट क्रिकेट में लगातार वो अपनी अच्छी बल्लेबाजी के लिए जाने जा रहे हैं, उसी के तहत उनका सिलेक्शन अब ओडीआई टीम में हुआ है और यकीन माना जा रहा है कि आज वो डेब्यू भी ओडीआई फॉर्मेट में कर सकते हैं। Peter Handscomb, Alex Carey wicket keeper, Ashton Agar, Pat Cummins, Mitchell Starc, Adam Zampa और जॉश हेजलवुड। ये तो ऑस्ट्रेलिया टीम रही। लेकिन अब बात करें आंकड़ों की, क्या कहते हैं आंकड़े, तो अगर अनुमान लगाएं पिछले 28 ओडीआई के जो 2013 से अब तक खेले गए हैं भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, तो जनाब 25 बार 300 का स्कोर क्रॉस किया है इन दोनों ही टीमों ने। और फर्स्ट बैटिंग एवरेज अगर देखें तो 303 है, हाईएस्ट स्कोर तीन सौ तिरासी है जो टीम इंडिया ने इसी पिछली साल वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बनाया था। लोएस्ट स्कोर 202 है, सेंचुरीज 35 लगाई हैं इन दोनों ही टीम के बल्लेबाजों ने। और अगर ओवरऑल बातचीत की जाए तो सतहत्तर मुकाबले ऑस्ट्रेलिया ने जीते हैं, 50 भारत ने। भारत में 29 ऑस्ट्रेलिया जीत के गया है, 27 भारत ने जीते हैं। लेकिन 2013 से देखा जाए तो यह मामला टाई कर रहा है, 13-13 दोनों टीमों ने जीते हैं। और इंडिया में 2013 से 6 ऑस्ट्रेलिया के पक्ष में है तो 9 भारत के पक्ष में। तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि भारत में जो 2013 के बाद का खेल है टीम इंडिया का, वो ऑस्ट्रेलिया से अव्वल है और टीम इंडिया 3 ओडीआई की लीड लेके आगे भी चल रही है। तो ऐसे में जैसा कि आपको बताया कि 25 बार ऐसा हुआ है जब ये दोनों टीमें आपस में भिड़ी हैं तो 300 से अधिक रन बने हैं। तो उम्मीद ये भी है कि आज वानखेड़े के स्टेडियम में भी एक हाई स्कोरिंग और हाई वोल्टेज मुकाबला आपको देखने को मिलेगा जब भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया दोनों ही टीमें आमने सामने टकराएंगी। विराट कोहली पर नजरें रहेंगी, रोहित शर्मा और शिखर धवन, क्योंकि ये तीन वो खिलाड़ी हैं जिन्होंने 2013 के बाद से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सर्वाधिक रन बनाए हैं। टीम इंडिया की तिकड़ी कही जाती है, टॉप ऑर्डर बैट्समैन है ये। 1800 के आसपास रन रोहित शर्मा के नाम है ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, 1400 के आसपास विराट कोहली के, 985 के आसपास शिखर धवन के, 4 सेंचुरी धवन के बल्ले से निकली ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, 7 कोहली के और साथ ही रोहित शर्मा के। तो आप ये दावा कर सकते हैं कि ये तीन बल्लेबाज आज ऑस्ट्रेलिया के सामने दिक्कतें पैदा करेंगे, क्योंकि रिकॉर्ड इनके पक्ष में जा रहे हैं और इतिहास इनके पक्ष में गया है। लेकिन वहीं अगर बात करें ऑस्ट्रेलियाई टीम की, तो इन तीनों बल्लेबाजों को काफ़ी परेशान किया है। मिचेल स्टार्क ने 3 बार धवन को आउट किया है, उन्होंने एक बार रोहित शर्मा को और एक बार कोहली को। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि स्टार्क आज टीम इंडिया के लिए काफ़ी सरदर्द दे सकते हैं और भारत में जब वो खेलते हैं तो यकीनन बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों से ही वो बहुत कुछ करके दिखाते हैं, जैसा कि रिकॉर्ड उनके बताते हैं। अब ऐसे में हाई वोल्टेज मुकाबला है और कौन-कौन क्या करेगा। देखिए एरॉन फिंच की जो फॉर्म है वो भारत में थोड़ी ख़राब चल रही है काफ़ी लंबे समय से अगर बातचीत की जाए, क्योंकि अंदर आती हुई गेंदें उन्हें परेशान करती हैं। लेकिन कुछ इनिंग्स ऐसी भी हैं जो टीम इंडिया के लिए उनकी सरदर्द बनी है। अगर रिकॉर्ड आप उठा के देखें तो 2013 के आसपास ही चले जाएं वापस तो वहाँ सेंचुरी भी है एरॉन फिंच के नाम, जिन्होंने भारतीय टीम के खिलाफ जड़ी थी। तो उस हिसाब से एरॉन फिंच को कम नहीं आंका जाएगा। लेकिन जसप्रीत बुमराह वापसी कर रहे हैं और शमी, तो इन लोगों में वो मादा है कि वो इन स्विंग कराकर एरॉन फिंच को एक अंदर आती हुई गेंद पर फंसा सकते हैं और टीम इंडिया को शुरुआती झटका दे सकते हैं। लेकिन मिडिल ऑर्डर काफ़ी मजबूत है, स्टीव स्मिथ हैं इस टीम में और डेविड वार्नर जो ओपनिंग करेंगे तो ये काफ़ी घातक बल्लेबाज हैं, टीम को परेशान कर सकते हैं। साथ ही साथ लबुशैन जो कि आज डेब्यू कर से दिख, करते दिख सकते हैं ओडीआई फॉर्मेट में, तो यकीनन इन पर सबकी नज़रें रहेंगी। तो ये मेरा एक मैच प्रीव्यू था। मौसम के बारे में बता दूं, धूप खिली रहेगी, समुद्र किनारे मैदान है वानखेड़े, जैसे कि आप सब जानते हैं, तो थोड़ी बहुत उमस रहती है, गर्मी भी रहेगी, लेकिन शाम के समय ड्यू फैक्टर रहेगा। टॉस जीतकर दोनों ही कप्तान पहले फील्डिंग करने के लिए जाएंगे, ये वहाँ का मौसम है, तो इस हिसाब से बादल आने की कोई आशंका नहीं है, तो मैच पूरा होगा। लेकिन कांटेदार और रौबदार मैच देखने को मिलेगा, क्योंकि जो आंकड़े हैं यानी कि 2013 के बाद से अस्सी अट्ठाईस ओडीआई खेले गए, माफ़ कीजिएगा, अब तक भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच में, और उनमें 25 बार इन दोनों टीमों ने 300 से ऊपर का टारगेट बनाया है। तो जाहिर है कि आज वानखेड़े के स्टेडियम में बारिश तो होगी, लेकिन चौके और छक्कों की। खैर, टॉस अपडेट जैसे ही होगा मैं आपको दूंगा, आप देखते रहिए इन खबर। धन्यवाद।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।